दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत की कुछ महत्वपूर्ण नदियों के किनारे बसे महत्वपूर्ण शहरों को याद करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, इससे पहले मैंने तकरीबन 16 नदियों के ऊपर नदी तंत्र की वीडियो बनाई है, जिसकी प्लेलिस्ट अब अवेलेबल है, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। तो मैंने उन वीडियोस के अंदर पूरी नदियों की सहायक नदियाँ बताई थी, साथ ही बाँध भी बताए थे, कुछ एक शहर भी बताए थे। लेकिन बहुत सारी नदियों में कुछ महत्वपूर्ण शहर छूट भी गए थे, जिसकी वजह से आपने कंप्लेंट भी की थी। तो मैंने ये सोचा था कि इसको एक अलग वीडियो के अंदर मैं ज़रूर कवर कर दूँगा। तो आज हम भारत की तकरीबन 10 से 12 से 15 महत्वपूर्ण नदियाँ लेंगे और उन नदियों के किनारे बसे महत्वपूर्ण शहरों को याद करने की कोशिश करेंगे मैप की मदद से। आपका काम हमेशा की तरह नोट्स बनाते हुए चलना है और हम ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो इसकी शुरुआत हम करेंगे ऑब्वियसली गंगा नदी के साथ, क्योंकि भारत की भूमि पर बहने वाली सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। गंगा नदी की बात हो रही है तो शुरुआत हम उत्तराखंड से कर सकते हैं। उत्तराखंड में दो महत्वपूर्ण शहर है, एक है हरिद्वार और एक है ऋषिकेश। धार्मिक दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भौगोलिक दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है हरिद्वार, ऋषिकेश। वहीं उत्तर प्रदेश के अंदर कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी और गाजीपुर, ये वो शहर हैं जो गंगा नदी के किनारे या फिर आसपास बसे हुए हैं, जिनसे सवाल बन सकता है। कौन-कौन से? कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी और गाजीपुर। इसके अलावा बलिया भी एक शहर है, बलिया से भी सवाल बन सकता है, इसको भी आपको याद रखना है। बात करें बिहार की तो बिहार में पटना और भागलपुर काफ़ी इंपॉर्टेंट शहर है, क्योंकि पटना तो राजधानी भी है, इनको भी आपको याद रखना है। और वेस्ट बंगाल की बात करें यानी पश्चिम बंगाल की, तो वहाँ पे मुर्शिदाबाद और कोलकाता काफ़ी ज़रूरी शहर हैं, तो मुर्शिदाबाद और कोलकाता को भी याद रखना है। तो उत्तराखंड से लेके वेस्ट बंगाल तक ये इंपॉर्टेंट शहर हैं जो आपको याद रखने हैं। इसके बाद हम बात करते हैं यमुना नदी की। यमुना नदी की शुरुआत भी उत्तराखंड से होती है, यमुनोत्री से। तो उद्गम स्थल तो स्पेशली याद रख लो, यमुनोत्री उत्तराखंड के अंदर। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की सीमा पर हरिद्वार का भी थोड़ा सा हिस्सा है जो यमुना नदी के क्षेत्र में आता है, या यूँ कह लो कि यमुना नदी हरिद्वार के क्षेत्र में आती है, तो थोड़ा सा हिस्सा हरिद्वार का भी है, इसको याद रखना। बात करें उत्तर प्रदेश की तो मथुरा, आगरा, इटावा, कालपी और प्रयागराज, ये इंपॉर्टेंट शहर है, इनको याद रखो। मथुरा, आगरा, इटावा, कालपी और प्रयागराज, ये वो शहर हैं जो यमुना नदी के आसपास बसे हुए हैं। इन सब के अलावा एक केंद्रीय शासित प्रदेश भी है जो यमुना नदी के किनारे आता है, जिसको आप कहते हो दिल्ली, तो दिल्ली भी आपको याद रखना है। इसके बाद तीसरी नदी की बात करें वो है ब्रह्मपुत्र नदी। अब ब्रह्मपुत्र नदी आपको पता है नॉर्थ ईस्ट से होके बहती है, तो नॉर्थ ईस्ट के अंदर है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के इंपॉर्टेंट शहर हैं, एक है तवांग और एक है पासीघाट। इन दोनों का नाम याद रख लो, तवांग और पासीघाट है जो अरुणाचल प्रदेश में है, वो इसके आसपास बसे हैं। इसके बाद ये असम में भी जाती है, तो असम का तेजपुर, गुवाहाटी और डिब्रूगढ़, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है। हालाँकि मैंने आपको बताया था असम वाली वीडियो के अंदर बताया था, ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ से गुजरती है, इसके किनारे क्या-क्या बसा हुआ है ये सब बताया था, तो इसको भी आपको याद रखना है। तो ब्रह्मपुत्र हो जाती है, तो तीन इंपॉर्टेंट नदियाँ हो जाती है, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र।
अब चलते हैं हम मध्य प्रदेश की नर्मदा की तरफ। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा जिसको हम कहते हैं। मध्य प्रदेश के जो महत्वपूर्ण शहर हैं जो नर्मदा के किनारे बसे हुए हैं, उसमें एक है अमरकंटक। अब अमरकंटक एक उद्गम स्थल है, मुझे पता है, उसको हम शहर में नहीं डालेंगे, लेकिन आप उद्गम स्थल को याद रख के चलो, अमरकंटक। इसके अलावा जबलपुर बसा हुआ है, नरसिंहपुर, होशंगाबाद जिसको आप नर्मदापुरम के नाम से भी जानते हो, ओमकारेश्वर, मंडलेश्वर, महेश्वर और इंदौर। थोड़ा सा हिस्सा इंदौर का भी है तो इसको भी आपको याद रखना है। तो ये वो शहर हैं मध्य प्रदेश के, जबलपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद, ओमकारेश्वर, मंडलेश्वर, महेश्वर और इंदौर, ये सब नर्मदा के आसपास हैं। इसके अलावा नर्मदा गुजरात में भी जाती है, तो गुजरात का जो भरूच है हिस्सा, ये भरूच शहर आपको दिखेगा, ये भी इसी के किनारे पे बसा हुआ है, तो ये याद रखना नर्मदा को। नर्मदा के बाद हम चलते हैं गोदावरी की तरफ। गोदावरी नदी जो है वो महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश सब जगह जाती है। तो महाराष्ट्र में जो शहर आते हैं उसमें सबसे प्रमुख है नासिक, उसके अलावा औरंगाबाद। औरंगाबाद का ज़्यादा हिस्सा नहीं है, थोड़ा सा हिस्सा है, लेकिन नासिक को ज़रूर याद रखना, महाराष्ट्र में है। इसके अलावा तेलंगाना, तेलंगाना के अंदर निज़ामाबाद और खम्मम, ये दो इंपॉर्टेंट शहर है जहाँ से गोदावरी जाती है, तो इसको भी आपको याद रखना। इसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में राजमुंद्री शहर है, काकीनाडा और राजमहेंद्रवरम, ये नाम सुना होगा, मैंने आपको बताया था, गोदावरी जब वीडियो बनाई थी मैंने इसके बारे में बताया था। राजमुंद्री काफ़ी इंपॉर्टेंट शहर है, काकीनाडा और राजमहेंद्रवरम, ये तीनों ही शहर हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हो जाती है गोदावरी। तो गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, गोदावरी के बाद हम चलते हैं कावेरी नदी की तरफ। कावेरी नदी को आप ये कह सकते हो कि यहाँ से साउथ का इलाका शुरू हो जाता है, साउथ इंडिया का इलाका। कावेरी नदी सबसे पहले कर्नाटक की बात कर लेते हैं। कर्नाटक में ताल कावेरी, जिसको आप उद्गम स्थल भी कहते हो कावेरी का, तो इसको आपको याद रखना है। इसके अलावा कुशाल नगर, मैसूर, श्रीरंगपट्टनम और बेंगलुरु, ये वो महत्वपूर्ण शहर है कर्नाटक के जहाँ से कावेरी नदी गुजरती है या फिर कावेरी नदी के आसपास बसे हुए शहर हैं ये, तो इनको आपको याद रखना है। इसके बाद ये नदी तमिलनाडु की तरफ जाती है, तो तमिलनाडु का कोयम्बटूर शहर जो इसके आसपास बसा है। इसके अलावा इरोड, करूर, तिरुचिरापल्ली, तंजौर, तिरुवन्नमलाई, ये जो तिरुवन्नमलाई जो है ये कावेरी डेल्टा क्षेत्र में स्थित है ये शहर, तो इसको भी आपको याद रखना। ये वो शहर हैं तमिलनाडु के जो कि कावेरी नदी के आसपास बसे हुए हैं, किनारे पे बसे हुए हैं, इनको याद रख लो। कावेरी के बाद हम चलते हैं महानदी की तरफ, जो कि हमारा थोड़ा ईस्ट साइड हो जाता है, छत्तीसगढ़ ओडिशा साइड हो जाता है। महानदी जो है छत्तीसगढ़ से गुजरती है, तो छत्तीसगढ़ का दंतेवाड़ा, बस्तर, जगदलपुर, रायपुर, बिलासपुर और रायगढ़, ये वो शहर हैं जो इस महानदी के किनारे या फिर आसपास में बसे हुए हैं, इनको याद रखो छत्तीसगढ़ के अंदर। फिर ये जाती है उड़ीसा के अंदर, तो उड़ीसा का शहर है संबलपुर, बताने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी महत्वपूर्ण शहर है संबलपुर। इसके अलावा बारगढ़, इसके अलावा झारसुगुड़ा, इसका नाम याद रख लो, झारसुगुड़ा, कोणार्क जहाँ पे मंदिर बना हुआ है, सूर्य मंदिर, भुवनेश्वर और कटक, ये वो इंपॉर्टेंट शहर हैं जो महानदी के आसपास बने हुए हैं। तो छत्तीसगढ़ और उड़ीसा महानदी याद रखना। इसके बाद हम चलते हैं ताप्ती नदी की तरफ, जिसे तापी नदी भी कहा जाता है। ताप्ती नदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात सब जगह से होकर निकलती है। तो मध्य प्रदेश का मुल्ताई, नेपानगर, बैतूल और बुरहानपुर जो आसपास में बसा हुआ है, ये वो शहर हैं जो ताप्ती नदी के आसपास में बसे हैं, किनारे पे बसे हुए हैं। बुरहानपुर का जो हिस्सा है वो थोड़ा बहुत प्रभावित है इससे, ये याद रख लेना। महाराष्ट्र का भुसावल और जलगांव भी इसी के आसपास बसे हुए हैं और गुजरात का सूरत और सोनगढ़ भी इसी के आसपास बसे हुए हैं। तो ये ताप्ती नदी हो जाती है, इसको भी याद रखो। अब बात करते हैं गोमती नदी की, जो मेनली उत्तर प्रदेश में बहुत प्रभाव डालती है। उत्तर प्रदेश में पीलीभीत, शाहजहाँपुर, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर, ये जितने भी शहर हैं ये सब गोमती के आसपास ही बसे हैं, किनारे पे ही बसे हैं। तो ये आप याद रख सकते हो गोमती नदी। इसके बाद हम चलते हैं दसवीं नदी यानी कि कृष्णा नदी की तरफ। कृष्णा नदी जो है वो महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश सभी जगहों को प्रभावित करती है। तो महाराष्ट्र की बात करें तो महाबलेश्वर से इसका उद्गम स्थल होता है। इसके अलावा सांगली और सोलापुर इसके आसपास बसे हुए हैं महाराष्ट्र के अंदर, इसको आपको याद रखना है। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक का कुदगी, रायचूर और विजयनगर शहर इसी के आसपास बसा है, किनारे पे बसा है, इसको भी आपको याद रखना है। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना में महबूबनगर, नलगोंडा और कृष्णा शहर कृष्णा नदी के आसपास बसा है। और आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा, गुंटूर और मछलीपट्टनम, जहाँ पे कृष्णा नदी का मुहाना भी माना जाता है, वो भी इसी के आसपास बसा हुआ है। तो महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश को याद रखना है, जिसके शहर कृष्णा नदी के आसपास बसे हुए हैं। देखिए, अगर ये सारे नाम भी आपको याद रह जाते हैं तो आप जीके के अंदर और ज्योग्राफी के अंदर जो एमसीक्यू आते हैं उनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ोगे आप। एमसीक्यूज़ का भी जवाब दे दोगे और साथ ही बड़े आंसर्स भी जब बनाने होंगे, मैप का आपके दिमाग में चल रहा होगा मैप, तब उस समय पे ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो ये नाम आपको याद रखने हैं, एक बार लिख लो, दो चार बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। अब कृष्णा से हम वापस चलते हैं हुगली नदी की तरफ, जो कि गंगा का ही हिस्सा है, आपको पता है हुगली भी। हुगली नदी के किनारे आपका कोलकाता, हावड़ा, बारानगर, चंदननगर, श्रीरामपुर, हुगली और बैरकपुर जैसे इंपॉर्टेंट शहर बसे हुए हैं। देखो, जैसे उत्तर प्रदेश के अंदर गोमती नदी का प्रभाव है, उसी तरीके से जो हुगली नदी है इसका जो वेस्ट बंगाल में काफ़ी प्रभाव है। आपको पता है वेस्ट बंगाल की तरफ बारिश बहुत होती है और यहीं पे चावल की खेती भी होती है, तो पानी की ज़रूरत यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है, तो इसका प्रभाव देखने को मिलता है। ये आपको पता है गंगा नदी का ही हिस्सा है जो इस तरफ आता है, बाकी हिस्सा तो बांग्लादेश जाता है, उसके बाद सुंदरबन डेल्टा बनता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। तो हुगली नदी और उसके आसपास बसे हुए शहरों को ज़रूर ध्यान में रखना। अब बात करते हैं हम थोड़ी बहुत छोटी नदियों की, जो सहायक नदियाँ हैं वो जा, जाके मिलती हैं, जैसे कि सतलुज नदी। सतलज नदी नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़रूरी नदी है, क्योंकि इससे नहरें भी निकली हुई हैं, इससे सिंचाई होती है, विद्युत उत्पादन भी होता है, काफ़ी ज़रूरी है।
हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश का शिमला, सुंदरनगर और बिलासपुर ये तीन शहर हैं जो सतलज नदी के आसपास बसे हुए हैं। इसके अलावा पंजाब में इसका अच्छा खासा प्रभाव है, तो पंजाब का रूपनगर, पटियाला, फिरोजपुर और लुधियाना इसी के आसपास बसे हुए हैं। अब आप कहेंगे कि लुधियाना थोड़ा दूर है, ये बात सही है, लेकिन लुधियाना इसके प्रभाव में है, बहुत ज़्यादा प्रभाव में है, तो ज़रूर याद रखना इसको। तो ये हो जाती है सतलज नदी। इसके बाद बात करते हैं झेलम की। झेलम भी आपको पता है कि एक सहायक नदी है। झेलम के आसपास एक शहर बसा हुआ है जिसका नाम है श्रीनगर। अब श्रीनगर के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, कश्मीर की राजधानी है, तो इसको आपको याद रखना है। इसके बाद बात करें सिंधु की, तो सिंधु नदी भी एक बहुत बड़ी नदी है, लेकिन मेनली ये जो है लद्दाख से होके गुजरती है। तो लद्दाख का एक इंपॉर्टेंट शहर है जिसका नाम है लेह शहर, वो इसके पास बसा हुआ है। लद्दाख का बहुत ही प्रमुख शहर है, राजधानी है, तो इसको भी याद रखना है। और आखिर में हम बात करते हैं शिप्रा नदी की, जो कि शिप्रा नदी के आसपास एक शहर बसा हुआ है जो धार्मिक दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है उज्जैन। तो ये वो पंद्रह नदियां हो जाती हैं और उसके आसपास बसे हुए शहर हो जाते हैं जिनसे कि मुख्य रूप से सवाल बनता है। अब ऐसा नहीं है कि नदियां यहीं पे खत्म हो जाती हैं, और भी नदियां हैं और भी महत्वपूर्ण शहर हैं। अगले पार्ट में हम उन नदियों की बात भी करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो भी आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। अगर इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.